हेलो गाइस, अब तक की सबसे बड़ी भर्ती है और ये देखने को मिल रही है भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए। जी हाँ, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करना शुरू कर दें और कंटिन्यू करें रेगुलर बेस पे, तो आप इक्कीस हज़ार पदों की वैकेंसी के साथ एक पोस्ट पे आप लोग नौकरी कर सकते हैं। जी हाँ, आठवीं, दसवीं और बारहवीं वाले विद्यार्थियों के लिए काफ़ी बड़ी खबर है और ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी हुआ है। अगर आप लोगों को मैं इसमें आवेदन करना है तो नो फीस नो Exam, सीधी जॉब का क्या रीज़न रहेगा, आखिरकार क्यों मिलेगी सीधी भर्ती, तो इन सारी चीज़ों की बात आज मैं इसके ऑफिशियली साइट या ऑफिशियली विज्ञापन के साथ बात करने वाला हूँ। जी हाँ, इक्कीस हज़ार पदों की डिटेल्स बताऊंगा, क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूंगा और आखिरकार ये सिपाहियों की भर्ती निकली हुई है कहाँ से निकली हुई है, क्या इसमें भारत के सभी विद्यार्थी आवेदन करेंगे, क्या इसमें आवेदन करेंगे तो ऑनलाइन करने के लिए आप लोगों को कितना पैसा देना होगा और ये कब से आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी, तो इन सारे सवालों के जवाब आज इस वीडियो के जरिए आप लोगों को मिलने वाले हैं। तो गाइज अंत तक बने रहिएगा, डाउट हो तो कमेंट कर दीजिएगा और नए विद्यार्थी हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब के साथ वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो गाइज ये देखिए, मैंने इसके थोड़ी सी क्लिप्स आप लोगों के सामने रखी है, फिर अपन लास्ट में इसके ऑफिशियली साइट पे चलेंगे, वहाँ से विज्ञापन के बारे में भी बात अपन करेंगे। लेकिन विज्ञापन के अंदर जो मोस्टली चीज़ें हैं वो यहाँ पे मैं दिखाऊं तो आप लोगों को यहाँ पे देख सकते हैं और ये मोस्टली सारी चीज़ें आप लोगों के सामने शेयर करने वाला हूँ। तो गाइज सबसे पहले मैं क्वालिफिकेशन की बात करता हूं और क्वालिफिकेशन में आप लोगों को क्या-क्या दस्तावेज जमा करवाने हैं आपको बता दें। यहाँ पे बारहवीं के मार्कशीट और दसवीं के मार्कशीट लगेगी, जिसके लिए दसवीं में आपको क्या होना चाहिए, करीबन जो डेट ऑफ सर्टिफिकेट है वो होना ज़रूरी है। अब आठवीं वाले विद्यार्थी किस पोस्ट के लिए बात आवेदन करेंगे उसकी भी अपन बात करेंगे और वो कहाँ से कर सकते हैं, क्यों कर सकते हैं, इसकी भी अपन बात करेंगे। दसवीं के साथ ये डॉक्यूमेंट्स, आधार कार्ड, पहचान पत्र, पासपोर्ट साइज की फोटो, जाति प्रमाण पत्र और आपका जो भी सर्टिफिकेट है वो इनमें से एक होना जरूरी है। लेकिन मोस्टली जरूरी क्या होगा, जो उसकी बात की जाए, जो रिक्रूटमेंट में सबसे ज़्यादा रिक्रूट होगा वो होगा दसवीं बारहवीं के मार्कशीट और फोटो और सिग्नेचर, ये चीज़ें होना जरूरी है। अब देखिएगा किस राज्य से निकली हुई वैकेंसीज है, आपको बता दें अगर आप बिहार के छात्र हैं तो बिहार ने करीबन इक्कीस हज़ार पदों पर वैकेंसीज निकाली है, जिसमें बिहार पुलिस कांस्टेबल पदों के लिए लिखित परीक्षा मार्क्स नंबर के आधार पे पच्चीस मार्क इंग्लिश के आएंगे, पच्चीस मार्क मैथ के आएंगे और पच्चीस मार्क सामान्य जीके के आएंगे और सामान्य रीजनिंग के, ऐसे करके आप लोगों का दो सौ नंबर का पेपर होने वाला है और दो सौ सौ नंबर का पेपर होने वाला है, जिसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी और ये करीबन दो घंटे का पेपर होगा, जिसमें आवेदन करेंगे, आवेदन करने वाले लोग ही इसकी तैयारी कर पाएंगे।
अब इसमें फिजिकल्स की बात की जाए तो एग्जाम देने के बाद इसका फिजिकल होगा। फिजिकल देखिएगा 100 अंक का होगा, जिसमें 6 मिनट में 1600 मीटर की रनिंग होगी। अभ्यर्थियों के लिए, महिलाओं के लिए 5 मिनट में 1 किलोमीटर की दूरी तय करनी होगी। इसमें गोला फेंक भी रहने वाला है, तो 16 पाउंड का एक गोला रहेगा और वो 16 फीट के आसपास फेंकना, दूरी तय करनी होगी। तो I hope कि ये भी आप लोग समझ चुके होंगे। अब कौन सी पोस्ट की कितनी वैकेंसीज है उसकी बात करें तो जनरल की 8000 है, करीबन अन्य पीछे ओबीसी की बात की जाए तो तीन हज़ार आठ सौ है, और जबकि बीसी बिहार के पिछड़ा वर्ग की बात की जाए तो दो हज़ार है, और जबकि ईबीसी की बात करें तो इक्कीस हज़ार इक्कीस सौ हैं, और करीबन अनुसूचित जाति यानी अनुसूचित जाति की बात की जाए तो एससी कैटेगरी की तो तीन हज़ार चार सौ वैकेंसीज हैं, जबकि एसटी कैटेगरी की बात करें तो सबसे कम पोस्ट है एसटी की है, दो सौ अट्ठाईस पोस्ट है इसमें एसटी की दे रखी है। बीसी महिलाओं की बात करें तो छह सौ छियासठ पोस्ट है, छह सौ पैंसठ पोस्ट है, यानी कि सिक्स सिक्स फाइव पे इसमें ये वैकेंसी दे रखी है। तो ये गाइज ये टोटल वैकेंसीज है इक्कीस हज़ार के लिए, तो इक्कीस हज़ार के लिए ये वैकेंसीज होगी। अब इसमें एप्लीकेशन फीस आप लोगों को देना होगा, सामान्य ओबीसी, एससी और एसटी कैटेगरी को जो ये पेमेंट आप लोगों को जमा करवाना होगा। तो I hope कि ये सारी चीज़ें समझ चुके होंगे। अब मैं लेके चलता हूँ इसकी ऑफिशियली साइट पर, जहाँ से आप और मैं फॉर्म और विज्ञापन दोनों चीज़ देखेंगे। ये देखिए इसके ऑफिशियली साइट पे आ चुके हैं अपन, और यहाँ से आप और मैं सभी आवेदन करेंगे। इसके जो भी विज्ञापन है वो यहाँ पे देख सकते हैं, अलग-अलग विज्ञापन जारी हुए हैं और ये 20 तारीख से आवेदन प्रक्रिया शुरू हो गई। करीबन 20/7 तक इसमें आवेदन कर पाएंगे। एक महीने का टाइम होगा, यानी कि 20/6 से फॉर्म भरेंगे और 20/7 तक इसमें आवेदन, एप्लीकेशन फीस सब कुछ इसमें करना होगा और एग्जाम डेट के लिए अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा। तो गाइज सबसे बड़ी भर्ती है, अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब के लिए, पुलिस में करना चाहते हैं नौकरी, तो सिपाहियों के लिए एक यानी कि इक्कीस हज़ार पदों पे वैकेंसीज है। तो गाइज अब मेरी तरफ से कंप्लीट है। अब बस एक बार आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर दबा दें। इसी के ऊपर फिर से एक पूरे Syllabus के साथ वीडियो बनाएंगे, फॉर्म कैसे भरना है तो उसके बारे में भी बात अपन नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें। Thank you, जय हिंद।